नमस्कार दोस्तों, Art Visual Art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय चित्रकला के अंग, यानी कि भारतीय चित्रकला के जो छह अंग है उसके बारे में आज हम विस्तार से बात करेंगे। तो आइए देख लेते हैं भारतीय चित्रकला के अंग। भारतीय चित्रकला के छह अंग। जयपुर के राजा जयसिंह प्रथम की सभा के विख्यात विद्वान राजपुरोहित पंडित यशोधरा ने ग्यारहवीं शताब्दी में कामसूत्र की टीका जयमंगला नाम से प्रस्तुत की। कामसूत्र के प्रथम अधिकरण के तीसरे अध्याय की टीका करते हुए यशोधरा ने आलेख यानी कि चित्रकला के छह अंग बताए हैं। इसी प्रकार श्री अवनींद्रनाथ ठाकुर ने कला पुनर्जागरण हेतु चित्र सृजन के अतिरिक्त प्राचीन कला साहित्य की ओर भी कला मनीषियों का ध्यान आकृष्ट किया। इसी धुन में उन्होंने Indian Society of Oriental Art के प्रकाशन के के अंतर्गत षडांग Six limbs of painting नामक पुस्तक का प्रकाशन सन 1921 ईस्वी में करवाया गया था। उनकी इस पुस्तक का आधार कामसूत्र में वर्णित चौंसठ कलाओं में चौथे स्थान पर आलेखम चित्रकला के संदर्भ में यशोधरा पंडित की कामसूत्र वाली टीका मंगला, जिसका समय ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी माना जाता है, का यह श्लोक है। रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण्यम योजनम सादृश्यम वर्णिका भंग इति चित्र षडष्कम। इसमें चित्रकला के छह अंग बताए गए हैं जो निम्नलिखित इस प्रकार से हैं। रूप भेदा यानी कि दृष्टि का ज्ञान, ए नॉलेज ऑफ अपीयरेंस। इसमें क्या होता है कि विभिन्न आकृतियों को उनकी विशेषताओं के भेदों से अवगत कराना। सेकंड है प्रमाण, ठीक अनुपात, नाम तथा बनावट। A correct perceptions, measure and structure of form, यानी कि अलग अलग आकृतियों के अनुपात का सही ज्ञान प्रमाण कहलाता है। नेक्स्ट है थर्ड भाव, आकृतियों में दर्शक को चित्र के हृदय की भावना दिखाई दे। The action of feelings on forms. भाग चित्र का प्राण होता है। भरत मुनि ने आठ रस और आठ स्थायी भाव बताए हैं। भरत मुनि ने तैतीस संचारी भावों की संख्या भी बताई है। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर पे लावण्य योजना, यानी कि कलात्मक तथा सौंदर्य का समावेश। Infusion of grace, artistic representations. Lavanya का अर्थ है सुंदरता, सलोनापन। इसके द्वारा भारी सौंदर्य की अभिव्यक्ति होती है। लावण्य चित्रों के भावों को कांतिमय दीप्तिमान बना देता है।
नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर पे सादृश्य, यानी कि देखे हुए रूपों के समान आकृति, सिमिलिट्यूड्स। सादृश्य वास्तविक रूप चित्रण का एक महत्वपूर्ण अंग है। भारतीय कलाकारों ने मानव अंगों को सादृश्य चित्रण प्रवृत्ति के अनेक उपादानों से किया है, जैसे मदनैनी जैसी आंखें। सिक्स नंबर पे है वर्णिका भंग, यानी कि रंगों तथा तुलिका के प्रयोग में कलात्मकता, artistic manner in using the brush and colours. रंगों का प्रभाव व मिश्रण उनके प्रयोग के अनुसार व ब्रश के अंतर्गत आता है। प्रत्येक चित्र में भावों के अनुकूल रंगों का प्रयोग चित्र को बहुत ही प्रभावशाली बनाता है। तो फ्रेंड्स, ये थे मेरा आज की वीडियो चित्रकला के, भारतीय चित्रकला के छह अंग, और आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर कुछ जो इसमें त्रुटियां रहती हैं तो आप मुझे मैसेज के थ्रू भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।